जैसे कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि जियान पॉइजन गर्ल और एल्डर सुकुआन मोहन वैली के लोगों से लड़ रहे थे। मोहन वैली का लीडर बहुत ही ज़्यादा ताकतवर है, क्योंकि वो थुसोंग के सेवन स्टार पर है। जब हम ज़्यादा लेवल्स पर होते हैं तो एक ही स्टार का डिफरेंस बहुत ज़्यादा पावर डिफरेंस क्रिएट कर देता है। एल्डर सुकुआन तो हैन फैंग से लड़ रहे हैं और जियान और पॉइजन गर्ल लीडर से लड़ रहे हैं और वो बहुत ज़्यादा कोशिश करने के बाद भी लीडर को नहीं हरा पा रहे हैं। इसलिए अब जियान वो स्क्रोल जो उसे जी जूनियर ने दिया था, उसकी एक खास स्किल का यूज़ करने का डिसाइड करता है। पॉइजन गर्ल जियान के लिए टाइम लाने के लिए खुद उससे लड़ने चली जाती है। पॉइजन गर्ल दोसोंग की फोर स्टार पर है और इसलिए उसके लिए भी लीडर को हराना मुश्किल है, लेकिन फिर भी वो पूरी कोशिश कर रहा है और अब लीडर भी पॉइजन गर्ल को मारने का डिसाइड करता है और दोनों में आइकॉनिक लेवल की फाइट होने लगती है, क्योंकि दोनों ही दोसोंग पर हैं। पॉइजन गर्ल अपने पॉइजन से हमला करती है तो लीडर उसे अपने इविल ऑरा से खत्म कर देता है। जियान उन स्किल्स को इन्वोक करने का पूरा ट्राई कर रहा है और पॉइजन गर्ल के आसपास भी अब बहुत सारे आइस स्पाइक्स आ गए हैं और वो भी अब और ज़्यादा इसे नहीं रोक पा रही हैं। वो काफ़ी ज़्यादा घायल हो गई हैं और लीडर कहता है कि तुम्हारे स्किल्स काबिल तारीफ़ है और अब अगर तुम यहाँ से भाग जाती हो तो मैं तुम्हें ज़िंदा जाने दूँगा। लेकिन पॉइजन गर्ल अपनी तलवार संभालते हुए कहती है कि क्या तुम्हें सच में लगता है कि तुम्हारी इन बातों पर यकीन किया जा सकता है? लीडर फिर गुस्से में आइस स्पाइक्स उस पर छोड़ देता है और पॉइजन गर्ल अपनी तलवार से एक एक करके काफ़ी स्ट्रगल करते हुए उन्हें हटाने लगती है और तभी इतने में जियान की वो स्किल जो कि बुद्धा हैंड है, वो तैयार होने लगती है। जियान बहुत जल्दी जल्दी हैंड साइंस का यूज़ करने लगता है क्योंकि वो देख पा रहा है कि पॉइजन गर्ल घायल पर घायल होती जा रही है और अब घायल खड़ी हुई पॉइजन गर्ल मरने के एज पर होती है और वो अपना फाइनल ब्लो भी कर देता है कि तभी वहाँ जियान 3000 थंडर स्ट्राइक का यूज़ करके आ जाता है और अपनी फ्लेम से पहले सभी आइस स्पाइक्स को तोड़कर लीडर पर सी फ्लिपिंग सील का यूज़ कर देता है और बुद्धा हैंड को उस पर छोड़ देता है। बुद्धास हैंड फुल स्पीड में उस पर हमला करने जाता है और लीडर भी अपनी सभी पावर्स का यूज़ करके उस बुद्धास हैंड को रोकता है। वहाँ हर जगह तूफ़ान सा आने लगता है क्योंकि दो बड़ी ताकत आपस में टकरा रही हैं और एक दूसरे को पीछे धकेलने की कोशिश कर रही हैं। जियान इतना ज़्यादा पावर को यूज़ करने की वजह से खुद भी घायल हो गया है और पॉइजन गर्ल उसे संभालती है और उससे पूछती है कि क्या तुम ठीक हो, जिस पर जब वो अपने को ठीक बताता है और विस्फोट की तरफ़ देखता है तो लीडर उसके इस अटैक को कंज्यूम करने और नलिफाई करने में कामयाब हो गया है। हालाँकि वो खुद बहुत ज़्यादा घायल हो गया है, लेकिन वो अपना घाव छुपा लेता है और गुस्से में कहता है कि तो ये तुम्हारा सिग्नेचर मूव था, तो अब तुम्हारी जान लेने में कोई दिक्कत नहीं होगी और अब फैंग और बाकी एल्डर्स का बदला पूरा होगा। वो तुरंत जियान को मारने के लिए उसके पास भागता है, लेकिन तुरंत पॉइजन गर्ल भी उसकी तरफ़ जियान को बचाने के लिए भागती है। लेकिन लीडर पॉइजन गर्ल को धक्का देकर खुद जियान के पीछे उसे मारने के लिए जाने लगता है।
जियान अपनी विंग्स का यूज़ करते हुए वहाँ से भागने लगता है, लेकिन अब लीडर बहुत गुस्से में है और वो पर्वत को काटता हुआ जियान के पीछे जा रहा है। उनमें बहुत टकराव भी हो रहा है, लेकिन जियान वहाँ से भागने की ही ज़्यादा कोशिश कर रहा है। लीडर अपने बड़े से अवतार हाथ का यूज़ करके जियान को पकड़ रहा है और वो जियान को जोरदार किक मारने में भी कामयाब हो जाता है, जिससे उसके मुँह से खून आने लगता है। पॉइजन गर्ल ये देखकर बहुत चिंता में आती है और वो दो सेकंड का पॉज लेकर सोचकर अब अपना ट्रंप कार्ड यूज़ करने का डिसाइड करती है। वो अपने पॉइजन क्लाउड को फैलाने लगती है और अपनी पॉइजन बॉडी का यूज़ करके सबसे खतरनाक अटैक का यूज़ करने का डिसाइड करती है। वो अपने सेट की पॉइजन रिचुअल करके अपने आसपास क्लाउड फॉर्म कर रही है और वो इसमें लीडर को फंसा देती है। जियान तुरंत पॉइजन गर्ल को चिल्लाकर रोकता है कि तुम ये मत करो, इससे तुम मारी जा सकती हो, लेकिन पॉइजन गर्ल नहीं मानती क्योंकि और कोई चारा भी नहीं बचा है। पॉइजन गर्ल के आसपास उसकी पॉइजनस बॉडी फिर से हावी होने लगती है और वो कहती है कि ऐसा करने पर तुम्हें यहाँ से भागने का टाइम मिल जाएगा। जियान को अब बहुत ज़्यादा बुरा लगने लगता है और वो कहता है कि तुम बस इसे थोड़ी देर तक और संभाले रखो। वो अपनी दो फ्लेम्स को मर्ज करके बुद्धा लोटस एंगर फायर को क्रिएट करने लगता है। वहीं पॉइजन क्लाउड के अंदर लीडर कहता है कि मैं नहीं जानता कि तुम्हारी एबिलिटीज एकदम इतनी ज़्यादा कैसे बढ़ गई, लेकिन ये कितनी भी बढ़ जाएँ, हाईएस्ट लेवल तो तुम्हारी फाइव स्टार दो सॉन्ग पर ही होगी और मैं तो पहले ही सेवन स्टार दो सॉन्ग पर हूँ, जिस पर पॉइजन गर्ल कहती है कि क्या सच में, और फिर वो अपने दो पॉइजन ड्रैगन्स को लीडर पर छोड़ देती है। ये दो पॉइजन ड्रैगन बहुत ज़्यादा खतरनाक हैं और वो लीडर का पीछा करने लगते हैं और उसे जकड़ने की कोशिश करने लगते हैं और फिर फाइनली उसके दो ड्रैगन को अपने अवतार हैंड से पकड़कर तोड़ भी देते हैं और उनकी पार्ट्स को नलीफाई कर देते हैं और जो उनका ऑरा निकला था उसको खुद में एब्जॉर्ब कर लेते हैं। पॉइजन गर्ल कहती है कि तुमने तो मेरा पॉइजन ऑरा एब्जॉर्ब कर लिया, अब तुम्हें शायद अंदर से मेरे पॉइजन को चक्कर अच्छा लगेगा। पॉइजन गर्ल उसके अंदर गए हुए पॉइजन को कंट्रोल करके उनकी स्ट्रेंथ को बढ़ाने लगती है और लीडर हंसकर कहता है कि क्या सच में तुमने ऐसा सोचा कि इतनी आसान ट्रिक से तुम मुझे हरा दोगी। वो लीडर अपनी पार से अपनी बॉडी को प्यूरिफाई करने लगता है और कहता है कि तुम्हारा पॉइजन किसी ऑर्डिनरी मास्टर को अफेक्ट कर सकता है, लेकिन मुझे नहीं। वो उसके पॉइजन को अपनी बॉडी से पूरी तरह से निकाल लेता है और फिर अपनी पार से उसके क्लाउड को तोड़ देता है। अब फिर से वो खुले आसमान में आ जाते हैं और पॉइजन गर्ल को कुछ भी समझ नहीं आ रहा कि वो क्या करे। जियान अपनी सिर्फ़ दो फ्लेम्स का यूज़ करके बुद्धा लोटस एंगर फायर को क्रिएट कर रहा है और उसे नहीं पता कि क्या इतनी बार से डेमन घोस्ट यानी लीडर को हराया जा सकता है या नहीं।
वो अपने टीचर की बोन चिलिंग फायर को भी लेता है और बुद्धा लोटस एंगर फायर को और ज़्यादा मज़बूत बनाने लगता है और फिर यही ये एपिसोड खत्म हो जाता है। इसके अगले एपिसोड का प्रीव्यू भी हमारे सामने आ गया है और उसको देखकर हम समझ सकते हैं कि आगे क्या होने वाला है। लीडर जिसको कोई नहीं हरा पा रहा है और पॉइजन गर्ल घायल होकर वहाँ खड़ी है और जियान बुद्धा लोटस एंगर फायर को ही क्रिएट कर रहा है और लीडर अब गुस्से में पॉइजन गर्ल को आइस स्पाइक्स से मारता है, जो पॉइजन गर्ल के आर पार हो जाती है और पॉइजन गर्ल मरने की अवस्था में आ जाती है और वो अपने बहुत ज़्यादा आइस स्पाइक्स छोड़ देता है ताकि पूरी तरह से पॉइजन गर्ल को मार दे। लेकिन फिर इतने में जियान का वो बुद्धा लोटस एंगर फायर बड़ा होने लगता है और वो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है। उनकी लड़ाई होते होते इना एकेडमी तक पहुँच जाती है और वहाँ मोस्टली बिल्डिंग्स चलने लगती हैं। जियान अब अपनी परवाह किए बिना ही उस बुद्धा लोटस एंगर फायर को बड़ा किए जा रहा है। जियान जियान को बचाने के लिए वहाँ जाने की जिद करने लगती है, लेकिन पॉइजन गर्ल उसे रोक रखी है क्योंकि अब इसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। और फिर तभी हम एक मिस्टीरियस आदमी को देखते हैं जो वहाँ आ जाता है और हैंड साइंस का यूज़ करने लगता है और वो शायद जियान को बचा लेगा। और ये मिस्टीरियस आदमी कौन है, ये हमें आगे आने वाले एपिसोड में पता चलेगा। काफ़ी लोग शुरू से समरी को देखना चाहते थे तो हमने उनके लिए Miss Voice Over टू पर एक बड़े वीडियो में सभी सीज़न की समरी बना दी है, जिसे आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। तो अब हम आपसे Miss Voice Over टू पर मिलते हैं। तब तक के लिए बाय।